नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों, कल थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो गई थी निजी कारणों की वजह से, मैं आपकी क्लास पूरी नहीं ले पाया। तो आज हम उसी क्रम में आगे बढ़ते हुए अंटार्कटिका महाद्वीप की चर्चा कर रहे थे। इसमें मैंने आपको बताया था कि अंटार्कटिका महाद्वीप की मैंने आपको कल स्थिति बताई थी और इसके उपनाम पढ़ने थे। तो उपनामों में देखो दोस्तों, इसको क्या क्या कहा जाता है, ठीक है। उत्तरी ध्रुव, सॉरी दक्षिणी ध्रुव जो है वो आपके कौन से महाद्वीप में है? अंटार्कटिका महाद्वीप में। इसके उपनाम में सबसे पहले हमने <clears throat> हम चर्चा कर लेते हैं। इसे निर्जन महाद्वीप कहा जाता है। जीवन संभव नहीं है इस पर, जीवन है ही नहीं, संभव संभव तो है, जीवन है नहीं, ठीक है। श्वेत महाद्वीप कहा जाता है इसको, सबसे ठंडा महाद्वीप कहलाता है, इसको गतिशील महाद्वीप भी कहा जाता है, ठीक है। यहाँ पर अलग अलग देशों ने अपने जो है <clears throat> अनुसंधान केंद्र बना रखे हैं, इसीलिए इसे एक नाम और दिया गया है, विज्ञान को समर्पित महाद्वीप। अलग अलग अनुसंधान केंद्र होने के कारण इसको क्या कहा जाता है? आपके विज्ञान को समर्पित महाद्वीप भी कहा जाता है, ठीक है। इस महाद्वीप की जो सबसे पहले खोज है, सर्वप्रथम खोज जो है वो आपकी की थी कैप्टन जेम्स कुक ने की थी। किसने की थी? कैप्टन जेम्स कुक ने की थी, लेकिन यह मुख्य भूमि पर नहीं पहुंच पाया था। यह सत्रह सौ तिहत्तर में कर रहा है इसकी खोज। कब की है इसकी खोज? सत्रह सौ तिहत्तर में, लेकिन यह मुख्य भूमि पर या मुख्य भूमि तक नहीं पहुंच पाया था, ठीक है। और अब बात आती है भाई मुख्य भूमि पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? तो मुख्य भूमि पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति जो है वो आपके था विलियम सोसेन। कौन था? विलियम सोसेन था। और कब गया था ये? 1820 में। लेकिन आपके माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की किताबों में एक नाम और लिखा हुआ है इसका, कैप्टन डेविस नाम लिखा हुआ है, ठीक है। एक नाम लिखा हुआ है कैप्टन डेविस भी, ये गया था माध्यमिक शिक्षा बोर्ड में सबसे पहले मुख्य भूमि पर, लेकिन ये तो लगभग 1821 में गया था। इससे पहले जो है विलियम सोसेन गया था 1820 में, जो कि इस महाद्वीप की मुख्य भूमि पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति है, ठीक है। अब बात आती है मुख्य भूमि पर पहुंचने वाला प्रथम भारतीय कौन है? ये भी तो है, मुख्य भूमि पर पहुंचने वाला प्रथम भारतीय तो 1956 में पहुंचा था या 1956 में गया था, जिसका नाम आता है आपके लेफ्टिनेंट लेफ्टिनेंट रामचरण दास। कौन गया था? लेफ्टिनेंट रामचरण दास। ये मुख्य भूमि पर पहुंचने वाला प्रथम भारतीय है, ठीक है। और अब बात आती है कि दक्षिण ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन है? दक्षिण ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन है? तो दक्षिण ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति है एमंडसन। ठीक है, क्या नाम आता है? एमंडसन। क्या नाम है? एमंडसन। ये लगभग 1911 ईस्वी के आसपास गया था। अब बात यह आती है कि दक्षिण ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम भारतीय कौन है? प्रथम भारतीय कौन है? तो नाम आता है आपके डॉक्टर गिरिराज सिरोही। क्या नाम आता है? डॉक्टर गिरिराज सिरोही। डॉक्टर गिरिराज सिरोही प्रथम भारतीय थे जो कि दक्षिण ध्रुव पर पहुंचे थे। ठीक है, तो अब बात फिर से देखो इसके उपनाम की। निर्जन महाद्वीप है, श्वेत महाद्वीप है, सबसे ठंडा महाद्वीप है, गतिशील महाद्वीप है, विज्ञान को समर्पित महाद्वीप है। कैप्टन जेम्स जो है क्रुक ने इसकी क्या की थी सत्रह सौ तिहत्तर में खोज। ठीक है, और प्रथम सॉरी प्रथम व्यक्ति जो मुख्य भूमि पर पहुंचा विलियम सोसेन था 1820 में। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड में क्या नाम दे रखा है? कैप्टन डेविस, जो कि लगभग 1821 में गया था। ठीक है, वो आपके पेपर पर डिपेंड करता है कि वो किस तरह से ऑप्शन दे रहा है और किस तरह से प्रश्न पूछ रहा है। प्रथम भारतीय उन्नीस सौ छप्पन में मुख्य भूमि पर पहुंचने वाला था लेफ्टिनेंट रामचरण दास। दक्षिण ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति है एमंडसन, 1911 में पहुंचा था। और प्रथम भारतीय कौन है? डॉक्टर गिरिराज सिरोही। कौन है? डॉक्टर गिरिराज सिरोही, लगभग 1960 ईस्वी के आसपास गया था। अब देखो लगभग आप अपने मैप में देखोगे तो आपको इस तरह से स्थिति दिखाई देगी। ठीक है, आपको जो <clears throat> अंटार्कटिका महाद्वीप है उसकी स्थिति आपको इस तरह से दिखाई देगी। इस अंटार्कटिका महाद्वीप का लगभग आपके 90% भाग जो है वो किससे ढका हुआ है? आपके बर्फ से ढका हुआ है। और इसका एक यहाँ पर द्वीप है, ये द्वीप, ठीक है, जिस द्वीप का नाम है आपके पोलमर द्वीप। क्या नाम है? पोलमर द्वीप। ठीक है, पोलमर द्वीप, ये द्वीप है यहाँ पर जिसका नाम क्या है? पोलमर द्वीप। और ये पोलमर एक तरह से क्या है कि ये प्रायद्वीप है। पोलमर क्या है? एक प्रायद्वीप है, प्रायद्वीप है ये। ठीक है, पोलमर प्रायद्वीप है। और ये जो पोलमर प्रायद्वीप है ये अंटार्कटिका महाद्वीप का एकमात्र ऐसा द्वीप प्रायद्वीप है जो कि बर्फ रहित है। क्या है ये? एकमात्र ऐसा प्रायद्वीप है जो कि बर्फ रहित है। और अगली अगर मैं बात करूं तो यहीं पर ही जो है इसी क्षेत्र के अंदर आपके पृथ्वी के सबसे जो है ठंडा स्थान भी है जिसका नाम है आपके वोस्टोक। ठीक है, क्या नाम है? वोस्टोक। पृथ्वी का सबसे ठंडा स्थल है वोस्टोक। और जहाँ का जो टेम्परेचर रहता है वो आपके रहता है माइनस अट्ठासी पॉइंट दो डिग्री सेल्सियस, माइनस अट्ठासी पॉइंट दो डिग्री सेल्सियस रहता है। ठीक है, वोस्टोक का टेम्परेचर कितना है? माइनस अट्ठासी पॉइंट दो डिग्री सेल्सियस है। ठीक है, और विश्व का सबसे बड़ा हिमनद, विश्व का सबसे बड़ा हिमनद, विश्व का सबसे बड़ा हिमनद, हिमनद मतलब ग्लेशियर, बर्फ का पहाड़ जो है उसका नाम है आपके लैम्बर्ट हिमनद। कौन सा है? लैम्बर्ट हिमनद। और ये जो लैम्बर्ट हिमनद है ये आपके कौन से महाद्वीप पर स्थित है? तो आपके अंटार्कटिका महाद्वीप पर स्थित है। ठीक है, अंटार्कटिका महाद्वीप पर स्थित है। और यहाँ पर जो है इसी महाद्वीप में, इस क्षेत्र में यहाँ पर जो है वो वेडेल सागर है। कौन सा सागर है यहाँ पर? वेडेल सागर है। कौन सा सागर है? वेडेल सागर है। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। ये कौन सा सागर आपके? वेडेल सागर है। इसकी यहाँ पर जो है एक सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है इस महाद्वीप की, यहाँ पर सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है। ठीक है, और इस जो पर्वत श्रृंखला है इसका नाम है क्वीन मोड पर्वतमाला या पर्वत श्रृंखला। क्या नाम है? क्वीन मोड पर्वतमाला या पर्वत श्रृंखला। ठीक है, क्या नाम है इसका? क्वीन मोड पर्वतमाला या क्वीन मोड पर्वत श्रृंखला है। ठीक है, यहाँ पर आपके कौन सा ध्रुव है? दक्षिण ध्रुव है, क्वीन मोड पर्वतमाला। और इसी के अंदर ही, इसी पर्वतमाला में जो है इसी महाद्वीप की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है, जिस पर्वत चोटी का नाम है आपके सबसे ऊंची पर्वत चोटी जिसका नाम है आपके Mount Vinson Massif, Mount Vinson Massif. ठीक है, ये क्या है? इसकी सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। कौन से महाद्वीप की आपके? तो अंटार्कटिका महाद्वीप की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। ठीक है, यहीं पर ही आपके दक्षिण ध्रुव के इसी किनारे पर यहाँ पर एक ज्वालामुखी है जिसका नाम है माउंट इरेबस ज्वालामुखी। कौन सा ज्वालामुखी आपके? माउंट इरेबस ज्वालामुखी है। ठीक है, और ये अंटार्कटिका महाद्वीप का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है। ठीक है, अंटार्कटिका महाद्वीप का एकमात्र क्या है? ये सक्रिय ज्वालामुखी है। ठीक है, यहाँ से प्रश्न ऐसे भी आ सकता है कि विश्व का, ठीक है, या पृथ्वी का सबसे दक्षिणतम सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? तो विश्व का या पृथ्वी का सबसे दक्षिणतम सक्रिय ज्वालामुखी जो है, एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी जो है वो कौन सा है आपके? दक्षिणतम सक्रिय ज्वालामुखी, उसका नाम आपके आता है माउंट इरेबस ज्वालामुखी है। तो कौन सा ज्वालामुखी आपके? माउंट इरेबस ज्वालामुखी है। ठीक है, इसी भाग में यहाँ पर जो है इसी महाद्वीप के इसी भाग में यहाँ पर एक सागर है जिसका नाम है आपके रोस सागर। क्या नाम है इस सागर का? रोस सागर है। कौन सी दिशा में है? ये इस साइड में है, ठीक है। कौन सा सागर बहता है? रोस सागर बहता है। समझ में आई इतनी बात? ठीक है। तो यहीं पर ही जैसे हम चलो इस दूसरे डायग्राम को देख लेते हैं। यहीं पर ही आपके भारत के द्वारा तीन जो है अनुसंधान केंद्र स्थापित किए गए हैं। अंटार्कटिका पर भारत के तीन अनुसंधान केंद्र स्थापित किए गए हैं। पहला जिसका नाम आता है आपके दक्षिणी गंगोत्री। क्या नाम है? दक्षिण गंगोत्री। ये लगभग स्थापित किया गया था आपके उन्नीस सौ चौरासी में, जो कि वर्तमान में क्या है, बंद है। दूसरा आपके इसी पर ही जो अनुसंधान केंद्र है जिसका नाम है मैत्री, ये उन्नीस सौ सत्तासी में स्थापित किया गया था, भारत के ये तीनों ही। और तीसरा कौन सा है आपके? भारती है, जो कि लगभग 2012 में स्थापित किया गया था, ठीक है। तो ये तीन क्या है आपके अनुसंधान केंद्र है। क्या है? अनुसंधान केंद्र है। और ये तीन अनुसंधान किस किस देश की हैं? तो ये तीन अनुसंधान केंद्र आपके भारत देश के हैं, ठीक है। हाँ, तो ये लगभग आपके अब इस द्वीप पर पाए जाने वाले जीव जंतु कौन कौन से हैं? क्या जीव जंतु इस द्वीप पर पाए जाने वाले जीव जंतु, तो इसमें एक तो आता है पेंगुइन पक्षी का नाम आता है। क्या नाम आता है? पेंगुइन पक्षी। एक आपके शील मछली पाई जाती है। क्या है? सील मछली। ये स्तनधारी होती है, ध्यान रखना, ठीक है। सील मछली स्तनधारी है, मछली ऐसे नाम दे दिया, सील मछली स्तनधारी है, ठीक है। एक आपके यहाँ पर ही क्रिल मछलियों का झुंड पाया जाता है। कौन सी मछलियों का? क्रिल मछलियों का झुंड पाया जाता है, ठीक है। और इन क्रिल मछलियों का आकार लगभग दो से चार सेंटीमीटर होता है, ध्यान रखना, ठीक है। क्रिल मछलियों का क्या पाया जाता है? झुंड पाया जाता है। तो अब इसके बाद में यहाँ पर मैं बात करता हूँ वनस्पति कौन कौन सी है। वनस्पति, तो वनस्पति में ध्यान रखना आपके इस महाद्वीप पर एक तो लाइकेन पाया जाता है। क्या पाया जाता है? लाइकेन। लाइकेन पाया जाता है। और ये जो लाइकेन नामक जो पौधा है या वृक्ष है, ये आपके दो जीवों के आपसी सहसंबंध से आगे बढ़ता है। दो जीवों के आपसी सहसंबंध से आगे बढ़ता है। तो दो जीव कौन कौन से? एक तो शैवाल है आपके, और दूसरा नाम आता है आपके कवक। क्या नाम आता है? कवक, ठीक है। दोनों के सहसंबंध से ये क्या है कि आगे बढ़ता है। और यहीं पर आपके जो है मोश पाया जाता है, मोश, और यहीं पर आपके जो है फर्न नामक जो है वनस्पति पाई जाती है। यहीं पर आप कौन सी है? मोश है, यहीं पर आपके फर्न नामक वनस्पति पाई जाती है, ठीक है। कौन से महाद्वीप की बात करें हम? अंटार्कटिका महाद्वीप की। अब सागर बता दिया क्या आपको? रोस सागर, हाँ रोस सागर ये रहा आपके, ठीक है। कौन सा सागर है? रोस सागर, रोस सागर। तो रोस सागर की क्या विशेषता है कि ये तो एक तो रोस सागर जो है आपके जैव विविधता के लिए प्रसिद्ध है, ध्यान रखना, विविधता, विविधता के लिए प्रसिद्ध है। कौन सा सागर है? रोस सागर जैव विविधता के लिए प्रसिद्ध है। इसीलिए यूनेस्को ने क्या किया, यूनेस्को द्वारा इसे समुद्रीय जैव संरक्षित क्षेत्र घोषित किया है। समुद्रीय जैव संरक्षित क्षेत्र घोषित किया है। किसको? समुद्रीय जीव संरक्षित क्षेत्र किसको घोषित किया है? तो आपके रोस सागर को घोषित किया है। और कब किया है? तो लगभग 2016 में, जो विश्व का सबसे बड़ा समुद्रीय जैव संरक्षित क्षेत्र है, ठीक है, विश्व का सबसे बड़ा समुद्रीय जैव संरक्षित क्षेत्र है। तो ये हुआ आपके अंटार्कटिका महाद्वीप। तो दोस्तों आपके अंटार्कटिका महाद्वीप जो है वो कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। थोड़ा ही मैटर था क्योंकि यहाँ पर ये एक निर्जन है, क्योंकि जीवन विद्यमान नहीं है। देखो एक बार आप इसको देखना चाहो तो देख लीजिए, ठीक है। अंटार्कटिका महाद्वीप है, दक्षिणी गोलार्ध इसमें स्थित है, दक्षिण ध्रुव जो है दक्षिण गोलार्ध में ये स्थित है, दक्षिण ध्रुव इसी में स्थित है। इसके उपनाम मैंने आपको बता ही दिए हैं सारे, ठीक है। खोज के बारे में मैंने आपको बता ही दिया, खोज मैंने सभी की बता दी है इसके साथ ही, ठीक है ना। ध्रुव की भी बता दिया, दक्षिण ध्रुव की। और इसके बाद में मैंने इसकी आकृति आपको बताई दी किस हिसाब से है, ठीक है, कैसी आकृति है इसकी। ऊपर इसके हिंद महासागर है, ध्यान रखना, ऊपर क्या है इसके, हिंद महासागर है, ठीक है। इसके बाद हमने जो है इसकी सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला की चर्चा की है। कौन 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 सी है आपके क्वीन मोड़ पर्वत श्रृंखला, इसके अंदर इसका जो है सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है उसकी चर्चा कर ली है, माउंट विंसन, ठीक है, मैसिफ है। और यहीं पर इसी द्वीप में एक बड़ा हिमनद पाया जाता है जिसका नाम क्या है, लैम्बर्ट हिमनद, जो कि विश्व का सबसे बड़ा हिमनद है, ठीक है। इसी तरह से हमने इसमें जीव जंतुओं की वनस्पति के बारे में हमने चर्चा की है। तो दोस्तों ये आपके हुआ कौन सा महाद्वीप है, अंटार्कटिका महाद्वीप है, ठीक है। तो अब मैं आपके सामने थोड़ा सा, थोड़ी सी चर्चा करूंगा, छोटी सी, ज़्यादा नहीं। आपके एक महाद्वीप है जिसका नाम है आपके ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। कौन सा महाद्वीप आपके? ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। देखो एक दो छोटी छोटी बातें हैं इसके बारे में, वो देख लेते हैं। एक तो ये सबसे छोटा महाद्वीप है। क्या है? सबसे छोटा महाद्वीप है, ठीक है, विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है। और एक तरह से ये जो है मतलब एक वो भूभाग, छोटा भूभाग जिसके चारों ओर क्या हो, पानी हो, क्या कहलाता है, द्वीप कहलाता है। एक वो बड़ा भूभाग जिसके चारों ओर पानी हो, वो क्या कहलाता है, महाद्वीप कहलाता है, ठीक है। एक वो भूभाग जिसके तीन ओर पानी हो, वो क्या कहलाता है आपके, प्रायद्वीप कहलाता है, ठीक है। तो ये जो है ये है तो क्या एक महाद्वीप है, लेकिन ये छोटा भाग है, क्या है? छोटा भाग है, अर्थात ये द्वीप के समान प्रतीत होता है, तो इसीलिए इसकी, इसको नाम दे दिया गया ये क्या है? द्वीपीय महाद्वीप है। ठीक है, द्वीपीय महाद्वीप की संज्ञा दी गई है किसको? ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का। ठीक है, इसका लगभग दो तिहाई हिस्सा, ठीक है, कितना हिस्सा? दो तिहाई हिस्सा आपके क्या है? मरुस्थल है। दो तिहाई हिस्सा मरुस्थल होने के कारण इसी द्वीप को प्यासी भूमि का देश भी कहा जाता है। इसी महाद्वीप को या इस ऑस्ट्रेलिया देश को प्यासी भूमि का क्या कहा जाता है? प्यासी भूमि का देश कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसको? प्यासी भूमि का देश कहा जाता है। ठीक है, अब हम चर्चा करेंगे ऑस्ट्रेलिया की, ऑस्ट्रेलिया की राजनीतिक स्थिति। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया की राजनीतिक स्थिति में ऑस्ट्रेलिया जो है वो लगभग कितने प्रांतों में बंटा हुआ है? आपके छह प्रांतों में विभक्त है। और ऑस्ट्रेलिया के जितने भी शहर हैं वो सारे शहर मुख्य रूप से इसके किनारों पर ही क्या है कि बसे हुए हैं। ठीक है, इसमें एक ऑस्ट्रेलिया देश ही है, बाकी ये जो प्रांत है, ठीक है, मुख्य रूप से जो है मुख्य भूमि पर एक, एक ही देश है, बाकी इसके क्या है प्रांतों में बंटा हुआ है। तो इसकी चर्चा हम कल करेंगे, आज के लिए इतना ही, बाकी पढ़ेंगे कल। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।